Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम DB2SQL का एक और मेथड कवर करेंगे और उस मेथड को देखेंगे कि किस तरह से हम SQLrpgle के अंदर उस मेथड की हेल्प से डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको वो टेबल शो करूंगा और उसका डेटा शो करूंगा, फिर हम देखेंगे कि हमने कैसे DB2SQL function के थ्रू उसका डेटा कन्वर्ट किया है। ठीक है, तो मैं दूसरे सेशन पे मूव कर रहा हूँ। दूसरा सेशन मेरा ये वाला है। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा है select star from Sharmit one slash E M P। तो ये मेरे टेबल का नेम है ई एम पी और लाइब्रेरी मेरी है शर्मित वन। जैसे यहाँ पे एंटर करेंगे तो ये कुछ डेटा शो कर रहा है। अब आप इस डेटा में अगर फर्स्ट वाले रो में फर्स्ट नेम चेक करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे सारा जो नेम है वो कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है, जॉन लिखा है, है ना। अब सपोज रिक्वायरमेंट ऐसी है कि हमारे को इस नेम को वहाँ पे एक्सेस करना है, बाकी सभी डेटा नॉर्मल लैंग्वेज में है, नॉर्मल केस में है ना, बट ये वाला है जो कैपिटल लेटर में, तो इसको भी हमें क्या जब भी प्रोग्राम में एक्सेस करना है तो हम चाहते हैं कि ये भी कन्वर्ट हो जाए लोअर केस में। ठीक है, यहाँ पे मतलब अभी जैसे कुछ नेम कैपिटल जे से स्टार्ट है, बट हमें चाहिए कि पूरा जो नेम हो फर्स्ट नेम वो स्मॉल में हो, small J small O small H small N. ठीक है, तो उसके लिए हम क्या यहाँ पे यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम यूज़ करते हैं लोअर मेथड, lower function. वो कैसे यूज़ होगा वो मैं दिखाता हूँ। तो मैं वापस से सेशन ए पे जाता हूँ। यहाँ पे मैंने प्रोग्राम लिखा हुआ है, एक बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम है ये। इसमें जस्ट हम एक फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप क्या लिख रहे हो, पहले तो आप एक कांस्टेंट बना रहे हो SQL state underscore valid, जहाँ पे हमने फाइव टाइम जीरो को स्टोर किया हुआ है। फिर हम एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं लोअर केस नेम से, जिसका साइज मैंने एग्जैक्टली उतना ही रखा है जितना मेरा फर्स्ट नेम फील्ड का साइज है थर्टी। फिर हमने कमिटमेंट कंट्रोल सेट किया हुआ है स्टार नन पे। इसकी कोई नीड नहीं है इस केस में, बिकॉज यहाँ पे हम सिर्फ डेटा रीड कर रहे हैं, तो ये आपके ऊपर, अगर आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हैं इस पोर्शन को। बाद में हमने क्या किया, हमारी जो मेन क्वेरी है उसको एग्जीक्यूट किया। तो सिंटेक्स बहुत ही सिंपल है, आपको लिखना है एग्जैक एसक्यूएल सेलेक्ट लोअर, यहाँ पे वो फील्ड का नेम, तो मैंने फील्ड का नेम दिया फर्स्ट नेम। अब ये क्या करेगा, लोअर मेथड उस फर्स्ट नेम के फील्ड को कन्वर्ट कर देगा लोअर केस में और फिर उसको स्टोर करेगा इनटू लोअर केस नेम। तो ये हो गया हमारा होस्ट वेरिएबल। ठीक है, ये होस्ट वेरिएबल हो गया। From Sharmit one slash E M P fetch first row only. अभी के लिए हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ फर्स्ट रो ही वहां पे कन्वर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आ गया फेच फर्स्ट रो ओनली। फिर हम चेक कर रहे हैं कि अगर SQL state SQL state underscore valid है तो प्रिंट कर दो lower case name, otherwise print करो एसक्यूएल स्टेट और मैसेज डाल दो query ended with an error, और लास्ट में I N L R को ऑन किया है। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल प्रोग्राम है, जस्ट आपको एक लोअर मेथड यूज करना बताया मैंने यहाँ पे। इसको हम करते हैं कंपाइल।
और कॉल करते हैं। तो जैसे ही आप कॉल करोगे तो देखोगे फ़र्स्ट नेम जो है वो लिखा हुआ आ रहा है J O H N but सभी कैरेक्टर्स स्मॉल केस में है, ठीक है? तो ये एक एडवांटेज होता है जिसके थ्रू हम इस फ़ंक्शन को lower function को यूज़ करके जो भी वैल्यू एसक्यूएल से आ रही है डायरेक्टली उसको वहीं से ही कन्वर्टेड वैल्यू रिट्रीव कर सकते हैं, है ना? अब तक हम क्या करते थे, हम कुछ और मेथड हमारे पास परसेंट लोअर और परसेंट अपर फ़ंक्शन भी है आरपीजीएलई के अंदर बट वो यूज़ करने के लिए क्या होता था, पहले रिट्रीव करते थे वैल्यू को, फिर उसको कन्वर्ट करते थे। यहाँ हमारा थोड़ा सा टाइम इसमें बचता है, हम क्या कर रहे हैं डायरेक्टली क्वेरी से ही उस डेटा को फेच कर रहे हैं जो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट होकर आएगा लोअर केस में। तो ये एडवांटेज है। सेम अगर चीज़ आप चाहो तो यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जस्ट लिखना select star from Sharmit one slash E M P फिर यहाँ पे आप F4 ले लेना और सेलेक्ट फ़ील्ड पे जाके फ़र्स्ट फ़ील्ड को सेलेक्ट किया, इसको हटाया यहाँ से। अब यहाँ पे लिखते हैं जस्ट लोअर तो यहाँ पे लिखा हमने L O W E R ठीक है। और जब इसको हम करेंगे यहाँ से इस तरह से एंटर तो आप देखोगे सभी जो नेम है, पहले यहाँ पे फ़र्स्ट करेक्टर कैपिटल था वो सब कन्वर्ट हो चुका है लोअर केस में, ठीक है? तो आप चाहो तो S T R S Q L की स्क्रीन के ऊपर भी इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो और अगर आप चाहो तो अपने SQLrpgle में भी उसको फेच कर सकते हो, ठीक है? तो इस सेशन में मेनली हमने यही डिस्कस किया कि कैसे lower function को हम यूज़ करते हैं SQLrpgle प्रोग्राम के अंदर और उसका क्या डिफरेंट पर्पस होता है या क्या एडवांटेज होता है, ठीक है? तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.